दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपका uric acid बढ़ा हुआ है तो आपको कौन-कौन सी सब्जियां खानी चाहिए और कौन-कौन सी सब्जियां नहीं खानी चाहिए। uric acid एक तरह का वेस्ट प्रोडक्ट होता है, यानी एक तरह का कचरा होता है, जो हमारे शरीर में तब पैदा होता है जब हमारा शरीर ऐसे भोजन को पचाता है जिसमें प्यूरिन होता है। आपके शरीर में जितना भी uric acid बनता है उसका एक तिहाई हिस्सा उस प्यूरिन के टूटने से बनता है जो आपको भोजन और पीने की चीजों से प्राप्त होता है। अगर आप ऐसा भोजन ज्यादा खाते हैं जिसमें प्यूरिन ज्यादा होता है तो आपके शरीर में uric acid ज्यादा बनता है। कुछ तरह के भोजन में प्यूरिन भारी मात्रा में मौजूद होता है, जैसे कुछ प्रकार के मीट जैसे कि लीवर, इसके अलावा बियर और अल्कोहल यानी शराब। प्यूरिन का निर्माण हमारे शरीर में भी होता है। आमतौर पर आपका शरीर uric acid को आपकी किडनी की सहायता से पेशाब के रास्ते से शरीर से बाहर निकाल देता है। लेकिन अगर आप ऐसा खाना खाते हैं जिसमें प्यूरिन ज्यादा मात्रा में होता है या फिर आपका शरीर uric acid को शरीर से बाहर नहीं निकाल पाता है तो आपके शरीर में uric acid की मात्रा बढ़ जाती है। इस कंडीशन को हाइपरयूरिसीमिया कहते हैं। इसके कारण गठिया की बीमारी होती है। शरीर में uric acid बढ़ने के कई कारण होते हैं, जैसे कि आपका भोजन, अनुवंशिकी यानी पारिवारिक इतिहास, मोटापा या वजन ज्यादा होना, स्ट्रेस यानी तनाव में रहना। कुछ बीमारियों के कारण भी शरीर में uric acid का लेवल ज्यादा हो सकता है, जैसे किडनी की बीमारी, डायबिटीज मेलिटस, हाइपोथायरॉयडिज्म यानी शरीर में थायराइड हार्मोन का कम बनना, कुछ प्रकार के कैंसर और कीमोथेरेपी ट्रीटमेंट और सोराइसिस। uric acid का इलाज करने के लिए आपको ऐसे भोजन को कम खाना चाहिए जिसमें प्यूरिन ज्यादा मात्रा में होता है, जैसे ऑर्गन मीट, जैसे लीवर और दूसरे अंदरूनी अंग, सुअर का मीट, मछली, बकरे का मीट और इसमें कुछ सब्जियां भी शामिल हैं जैसे गोभी, हरे मटर, मशरूम और पालक। लेकिन इन सब्जियों में प्यूरिन ज्यादा मात्रा में होने के बावजूद uric acid में ज्यादा बढ़ोतरी नहीं होती है, क्योंकि सब्जियों से मिलने वाले प्यूरिन से uric acid में ज्यादा बढ़ोतरी नहीं होती है। सब्जियों की बजाय मीट से मिलने वाले प्यूरिन से uric acid ज्यादा बढ़ता है, इसलिए आपको इन सब्जियों को पूरी तरह से बंद करने की जरूरत नहीं है। आप इन बताई गई चार सब्जियों को भी कभी-कभार खा सकते हैं, जैसे हफ्ते में एक बार। इन सब्जियों के अलावा बाकी सभी प्रकार की सब्जियां आप बेफिक्र होकर खा सकते हैं। सब्जियां खाने से uric acid नहीं बढ़ता है। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं और मीट खाना चाहते हैं तो आप चिकन को कम मात्रा में कभी-कभार खा सकते हैं, जैसे महीने में एक या दो बार। चिकन में प्यूरिन मीडियम होता है यानी मध्यम होता है।
आप सभी तरह के फ्रूट्स खा सकते हैं। आप सभी तरह के नट्स और बीज खा सकते हैं। आप साबुत अनाज खा सकते हैं। आप सभी तरह के डेयरी उत्पाद खा सकते हैं, लेकिन अगर कम फैट वाले डेयरी उत्पाद खाएंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। आप अंडे खा सकते हैं, चाय, कॉफी और ग्रीन टी पी सकते हैं। आप सभी तरह के मसाले खा सकते हैं। आप सभी तरह के वनस्पति तेल खा सकते हैं, जैसे सरसों का तेल, नारियल का तेल, जैतून का तेल, कनोला तेल, अलसी का तेल। आप सोयाबीन और सोयाबीन से बनी चीजें खा सकते हैं, जैसे सोया पनीर और सोया मिल्क। अगर आप यह जानना चाहते हैं कि आप दालें खा सकते हैं कि नहीं, तो इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आप इसे देख सकते हैं, क्योंकि दालों का विषय थोड़ा सा लंबा है, उसमें एक दो बातें समझाने वाली हैं। अगर इस वीडियो में समझाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आपको शराब बिल्कुल नहीं पीनी चाहिए या बहुत ही कम मात्रा में पीनी चाहिए। जब आप शराब पीते हैं तो आपका शरीर सबसे पहले अल्कोहल को पेशाब के रास्ते से शरीर से बाहर निकालने की कोशिश करता है और uric acid को बाद में शरीर से बाहर निकालता है। यानी आपका शरीर अल्कोहल को शरीर से बाहर निकालने के लिए पहला महत्व देता है और बाद में uric acid को शरीर से बाहर निकालता है, यानी uric acid को शरीर से बाहर निकालने के लिए दूसरे नंबर पर रखता है। इसलिए ज्यादा शराब पीने से शरीर uric acid को पूरी मात्रा में शरीर से बाहर नहीं निकाल पाता, जिससे शरीर में uric acid की मात्रा बढ़ने लगती है और यह फालतू uric acid आपके जोड़ों में क्रिस्टल के रूप में जमा होने लगता है और गठिया का कारण बनता है। कुछ तरह के अल्कोहलिक ड्रिंक्स जैसे कि बियर में प्यूरिन की मात्रा भी ज्यादा होती है। uric acid कम करने के लिए आप डॉक्टर से पूछकर विटामिन सी का सप्लीमेंट भी खा सकते हैं, क्योंकि कुछ अध्ययनों में इस बात का पता चला है कि विटामिन सी uric acid को पेशाब के रास्ते से शरीर से बाहर निकालने के लिए किडनी की सहायता करता है। आप ऐसी चीजें भी खा सकते हैं जिनमें विटामिन सी ज्यादा होता है, जैसे कि खट्टे फ्रूट, अमरूद और टमाटर का जूस। आपको मीठे पेय पदार्थ नहीं पीने चाहिए, जैसे fruit juice, soda, cold drink और दूसरे पेय पदार्थ जिनमें चीनी मिली होती है, क्योंकि इनसे भी आपका uric acid बढ़ता है। फ्रूट जूस की बजाय आप फ्रूट खा सकते हैं। फ्रूट जूस पीने से एक ही समय पर ज्यादा चीनी आपके शरीर में चली जाती है, जबकि फ्रूट खाने से ऐसा नहीं होता। फ्रूट जूस को शरीर जल्दी हजम करता है, जिससे आपका ब्लड शुगर लेवल और uric acid लेवल बढ़ सकता है। आपको दिन में पर्याप्त मात्रा में पानी पीना चाहिए। पर्याप्त मात्रा में पानी पीने से आपका शरीर पेशाब के माध्यम से फालतू uric acid को शरीर से बाहर निकाल सकेगा। आपको अपना वजन कम करना चाहिए। अगर आपका वजन ज्यादा होगा तो आप इंसुलिन रेजिस्टेंस के शिकार हो सकते हैं। इस कंडीशन में शरीर खून में से शुगर को हटाने के लिए इंसुलिन का पूरा इस्तेमाल नहीं कर पाता। इस कंडीशन में uric acid भी बढ़ जाता है। आपको अपना वजन कम करना चाहिए। वजन कम करने से आपका इंसुलिन रेजिस्टेंस घटेगा और शरीर में uric acid की मात्रा कम होगी। आपको हर रोज कसरत करनी चाहिए, जिससे आपका वजन कम होगा और uric acid भी कम होगा।
अगर आपका uric acid का लेवल ज़्यादा है तो आपको अपना इंसुलिन का लेवल भी चेक करवाना चाहिए, क्योंकि शरीर में इंसुलिन की मात्रा ज़्यादा होने से uric acid की मात्रा बढ़ती है। जिस तरीके से आप अपने खून में शुगर की मात्रा चेक करते हैं, उसी तरह आप अपने खून में इंसुलिन की मात्रा भी चेक करवा सकते हैं। जिन लोगों को टाइप टू डायबिटीज होती है, उन लोगों के खून में इंसुलिन की ज़्यादा मात्रा मौजूद हो सकती है और जो लोग प्री डायबिटिक होते हैं, उनके खून में भी इंसुलिन की ज़्यादा मात्रा मौजूद हो सकती है। सी फूड में codfish, haddock, herring, mackerel, sardines और ट्राउट मछली में प्योरिन ज़्यादा होता है, इसलिए इन्हें खाने से बचना चाहिए। और क्रैब, लॉबस्टर, ऑयस्टर्स और श्रिम्प में प्योरिन मीडियम होता है, यानी मध्यम होता है, इसलिए इन्हें आप महीने में एक दो बार खा सकते हैं।
हेलो दोस्तों, कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो मुझे कमेंट करके बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों, मैंने एक नया व्लॉग चैनल भी स्टार्ट किया है जिसका लिंक आपको यहाँ नज़र आ रहा होगा, पवन प्रीत सिंह उप्पल के नाम से। अगर आपको व्लॉग वीडियो देखने अच्छे लगते हैं तो आप मेरे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.